अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम और welcome back to my channel. आप लोग भी कहेंगे ये फिर से हैंड पेंटेड दुपट्टा उठा लाई है, लेकिन आम, ये मैं स्पेशली वीडियो के लिए नहीं बना रही। असल में मुझे मेरी एक फ़्रेंड को कुछ गिफ्ट करना था और जिस तरह से वो मुझे हैंड पेंटेड दुपट्टास की रील्स सेंड करती है तो I know उसे ये हैंड पेंटेड दुपट्टास बहुत पसंद है, तो इसीलिए मैं उसके लिए एक दुपट्टा बना रही थी। तो फिर जब मैं ये दुपट्टा बना ही रही हूँ तो फिर मैं आपके साथ शेयर भी कर रही हूँ। अच्छा जी, ये तो ये फैब्रिक ऑर्गेन्जा का है, प्योर ऑर्गेन्जा का फैब्रिक है और इसको मैंने डाई करवाया है ये पिस्ता शेड में। वाइट दुपट्टा मैं नहीं बनाना चाह रही थी और ये मेरे पास फैब्रिक तीन मीटर का है, लेकिन मैंने इसमें से हाफ़ मीटर निकाल दिया था क्योंकि जिनके लिए मैं बना रही हूँ उनके लिए तीन मीटर का दुपट्टा ज़्यादा हो जाएगा। तो अब अगर मैं डिज़ाइन की बात करूँ तो पता नहीं क्यों मुझे अब तो सारे डिज़ाइन सेम ही लगते हैं। I mean अगर आप मारिया सज्जाद के पेज पे भी देखें तो कोई नया डिज़ाइन नहीं है, वही डिज़ाइंस बार बार रिपीट हो रहे हैं डिफरेंट कलर्स के साथ। पहले तो मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था, फिर मैंने लास्टली ये दो डिज़ाइन सेलेक्ट कर लिए थे। एक है ये मारिया सज्जाद का डिज़ाइन और, और ये जो दूसरा है ये है तूबा मलिक ऑफिशियल के पेज से। तो पहले मेरे माइंड में था कि मैं दूसरे वाला ही मतलब बना लेती हूँ, लेकिन फिर मैंने सोचा कि कम ना लगे मतलब, तो फिर मैंने मारिया सज्जाद वाला सेलेक्ट कर लिया था डिज़ाइन। अच्छा जी, यहाँ पेंट्स की बात कर लें तो मैं bluebird के fabric paints यूज़ करती हूँ और आप लोग के इतने क्वेश्चंस होते हैं कि ये धुलने के बाद निकल तो नहीं जाएंगे, ये ख़राब तो नहीं हो जाएंगे, मतलब ये मतलब ये fabric paints हैं, स्पेशली फैब्रिक्स के लिए बने हैं, तो, तो अप्लाई करने के बाद ये फैब्रिक से क्यों हटेंगे। और अगर आप चाहते हैं कि पेंट बहुत अच्छे से पक्के हो जाएं, फैब्रिक पे कोई डर ना रहे, तो आप तो आप फिर इनमें लाजमी बाइंडर ऐड करें पानी की जगह, उससे पेंट के कलर्स और ज़्यादा पक्के हो जाएंगे और लॉन्ग लास्टिंग रहेंगे। अच्छा जी, दुपट्टे पे जो डिज़ाइन है अगर वो मैं आपको दुपट्टे पे बताऊं तो वो काफ़ी मुश्किल हो जाएगा, इसलिए मैं पहले आपको पेपर पे समझा रही हूँ। तो इस डिज़ाइन में हमारे पास होंगे कुछ बड़े फ्लावर्स। तो जो हमारा बड़े वाला फ्लावर होगा उसके ऊपर हम एक और छोटा फ्लावर बनाएंगे, साथ में इस तरह की डंडियाँ होंगी जिन पे छोटे छोटे सर्कल्स होंगे और इसी के साथ एक तीन पत्तियों वाला छोटा सा एक और फूल बनेगा। तो ये तीन फूल होंगे दुपट्टे पे और इनके दरमियान जो अब जगह रह गई है यहाँ पर भी हम वही छोटे सर्कल्स वाली डंडियाँ बनाएंगे और साथ में पत्ते बनेंगे, कोई दो जोड़कर पत्ते बना लेंगे, कोई सिंगल पत्ता बन जाएगा। तो इन फूलों के दरमियान जो जगह होगी वहाँ पर हम ये पत्ते और डंडियाँ बनाकर वो जगह फिल करेंगे। ऐसे ही हम अब दूसरी तरफ भी बना लेंगे सेम यही फ्लावर्स और उनके ऊपर छोटे फ्लावर्स और डंडियाँ, और जो हमारा पल्लू होगा वहाँ पे भी जो जगह बचेगी फूलों के दरमियान वहाँ पर भी हम पत्ते और डंडियाँ बना लेंगे। अच्छा जी, यहाँ पर मैंने एक बड़ा फ्लावर बना लिया जो हमारे डिज़ाइन में होगा। इसकी लंबाई और चौड़ाई बारह इंच है, मतलब बारह इंच ही लंबाई है और बारह इंच ही इसकी चौड़ाई है। तो अब हमने अपना फैब्रिक ले लिया, फैब्रिक के नीचे हम अपना ये फ्लावर रखेंगे और इसको हमने ट्रेस करना है, लेकिन उससे पहले हम दोनों तरफ तीन तीन इंच का फैब्रिक छोड़ेंगे। पेंसिल से ट्रेसिंग कर लेनी है।
उसके बाद हमने फैब्रिक को डबल फोल्ड किया है और जो इसकी फोल्ड वाली साइड होगी उसे रखेंगे नीचे। अब हमारा जो दूसरा फ्लावर होगा वो दुपट्टे के सेंटर में आएगा, इसलिए यहाँ पे हम छः छः इंच पे मार्क कर रहे हैं क्योंकि हमारा फ्लावर बारह इंच का है तो वो छः इंच एक तरफ और छः इंच दूसरी तरफ जाएगा। अब इन निशानों के दरमियान रखते हुए और नीचे से फैब्रिक छोड़ते हुए हम ऊपर फ्लावर ट्रेस करेंगे। और अब हमारा जो तीसरा फ्लावर होगा वो दुपट्टे के दूसरे किनारे पे बनाएंगे और ऐसे ही यही फ्लावर्स दूसरी तरफ भी बना लेंगे। अब यहाँ मैंने एक और पेपर लिया है, इसकी लंबाई है पंद्रह इंच। इसके ऊपर मैंने अपने दोनों छोटे फ्लावर्स ड्रॉ किए हुए हैं और साथ में दोनों डंडियाँ हैं। इस पेपर को फैब्रिक के नीचे रखेंगे और जो हमारा बड़े वाला फ्लावर है उसके साथ इसकी डंडियाँ जोड़ेंगे और इसको भी ट्रेस कर लेंगे। बाकी इन फ्लावर्स के दरमियान जैसे मैंने आपको बताया था कि ये पत्ते और डंडियाँ बनानी है, वो सारी मैं फ्री हैंड ही दुपट्टे पे डायरेक्ट बना लूँगी। तो यहाँ पर मैंने अपना फोर्टीन इंच वाला हुप लिया है, बारह इंच का हमारा बड़े वाला फ्लावर है तो वो इसके अंदर आराम से आ जाएगा। पेंट्स यहाँ पर मैंने मिक्स कर लिए हैं और अब मैं यहाँ पर सबसे पहले पिंक कलर से फ्लावर बना रही हूँ। अच्छे से फ्लावर्स की पेटल को शेप देनी है और अंदर सारी फिलिंग कर लेनी है। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, आपने जो फ्लावर्स की पत्तियाँ हैं इनको ज़्यादा गहराई नहीं देनी, मतलब हल्के हल्के से कट्स रखने हैं। इसकी मज़ीद डिटेलिंग हम हैंडवर्क से कर लेंगे बाद में। सेकंड कलर मैंने यहाँ पे लाइट पर्पल कलर लिया है। यहाँ पर मैं अब छोटे फ्लावर्स पेंट कर रही हूँ, तो ये मेरे पास रेड कलर है। तो ये दोनों हमारी छोटे वाली पत्तियां पेंट हो गई हैं। जल्दी ड्राई करने के लिए मैं हेयर ड्रायर यूज़ करती हूँ। सादा ग्रीन कलर से मैं इन छोटे फूलों की डंडियाँ बना रही हूँ जो कि बड़े फ्लावर के साथ जोड़नी है। और इसी सादा ग्रीन कलर में मैंने थोड़ा ब्लू कलर ऐड किया है, जिससे हमारे पास ये ब्लूइश सा ग्रीन कलर बन गया है। और इससे हम अपनी डंडियाँ बनाएंगे। फिर हम इनके किनारों पर छोटे-छोटे सर्कल्स बनाते जाएंगे। सर्कल्स बनाने के बाद मैं इसके दरमियान में इसको और थिक कर दे रही हूँ। इसकी डंडी को मैंने अंदर से और थिक कर दिया है। तो ऐसे ये दोनों तरफ ये डंडियाँ बना ली हैं मैंने छोटे सर्कल्स वाली। अच्छा, यहाँ पर आप देख लें, मैं यही सारे कलर्स यूज़ करूँगी पूरे दुपट्टे पे, light purple, pink, red, green और ब्लूइश ग्रीन जो मैंने बनाया था। यही कलर्स मैं बारी बारी रिपीट करूँगी सारे फ्लावर्स में पूरे दुपट्टे के पैटर्न में। तो जी यहाँ पर मैंने अपना पूरा दुपट्टा पेंट कर लिया है। कैसे पेंट किया है, कलर्स को मैंने कैसे मैनेज किया है, तो वो मैं आपको एंड पे दिखा दूंगी। अभी हम हैंडवर्क पे आते हैं। तो सबसे पहले मैं पत्तों पे काम करूंगी। उसके लिए मैंने ये उसके लिए मैंने ये सीक्वेंस लिए हैं बड़े, इनका साइज़ फोर है। तो सबसे पहले मैं स्मॉल सीक्वेंस से इनके अंदर स्प्रे वर्क करूंगी। एक एक स्टिच के साथ फासले फासले पे इन्हें अटैच करना है। फिर मैं अपने बड़े वाले सीक्वेंस लूंगी और उन्हें एक स्टिच से पहले मैंने अटैच किया है, उसके साथ ही थोड़ा सा फासला छोड़ते हुए सुई ऊपर को निकाली है। इसके ऊपर एक और सीक्वेंस डाला है और अब हमने सुई पिछले वाला सितारे में ही वापस डालनी है।
अब इन दोनों सीक्वेंस के सेंटर से हम सुई निकालेंगे और अपना तीसरा सीक्वेंस डालेंगे और अब फिर हम सुई अपने फर्स्ट वाले सीक्वेंस में ही वापस डाल देंगे। तो ये हमने तीन सितारे जोड़कर लगाने हैं ऐसे। ये वही म्यूज़ वाले जो ड्रेसेस पे सीक्वेंस लगे होते हैं तीन तीन जोड़कर, ये वही एक सीक्वेंस यहाँ पर मैंने लगाया है बनाकर। ये लीव्स हमने ऐसे फिल कर लेने हैं स्मॉल सीक्वेंस और बड़े सीक्वेंस लगाकर। इसके बाद हम अपनी छोटे सर्कल्स वाली डंडियों पे आ जाते हैं। यहाँ पर मैंने दबका लिया है, उसके छोटे छोटे पीसेस काट लिए हैं। तो जो हमने छोटे सर्कल्स बनाए हैं इन पर पहले हम मीडियम साइज वाला सीक्वेंस डालेंगे, उसके ऊपर एक स्मॉल पर्ल जाएगा और उसके ऊपर दबके का पीस। इन तीनों चीज़ों को हमने इस तरह से अटैच करना है। आगे भी हम ऐसे ही सीक्वेंस, स्मॉल पर्ल और दबके को ऐसे अटैच करेंगे इन सारे छोटे सर्कल्स में। तो ये ऐसे लगेंगी हमारी डंडियाँ कंप्लीट होकर। अब हम बड़े फ्लावर पे आ जाते हैं। ये वही मैंने चौदह इंच वाला हुप लगाया हुआ है यहाँ पर भी। तो इसकी आउटलाइन देनी होती है, वो हम देते हैं नक्शी से। तो ये मेरे पास गोल्डन कलर की नक्शी है। अच्छा, आप लोग अक्सर पूछते हैं नक्शी और दबके में कोई फ़र्क होता है, तो नक्शी इस तरह से ये लाइंस लाइंस वाली नक्शी होती है और जो दबका होता है वो बिल्कुल स्मूथ होता है, उसका सरफेस होते दोनों ही ये स्प्रिंग्स हैं, मतलब आप इन्हें खींचेंगे तो ये स्प्रिंग्स बन जाते हैं, लेकिन नक्शी जो है उस पर टेक्सचर होता है काफ़ी और जो दबका है वो बहुत स्मूथ होता है और थोड़ा पतला भी होता है। अच्छा जी, तो इस बार मैं नक्शी आरी से लगा रही हूँ। तो जैसा कि मैंने बताया था कि मुझसे नक्शी वैसे नहीं लग रही थी, तो इस बार मैंने छोटे छोटे पीसेस काट लिए हैं नक्शी के और जैसे हम मोती या ब्यूगल बीड्स अटैच करते हैं आरी से, उसी तरह से मैं नक्शी अटैच कर रही हूँ। नक्शी लगा लिया पूरे फ्लावर में यहाँ और अब इसे कूट लेंगे। तो इस बड़े फ्लावर के अंदर पहले मैंने एक सर्कल बना लिया है और उसके अंदर मैंने चार ये सीक्वेंस जोड़कर लगाए हैं बड़े वाले। अब यहाँ पर ये मीडियम साइज सीक्वेंस है और साथ में स्मॉल पर्ल्स हैं, वो मैं अटैच करूँगी इनके साथ। एक सीक्वेंस अंदर लगाया है और बाकी एक पूरी लाइन जाएगी इन बड़े सीक्वेंस के साथ। फिर इनके ऊपर मैंने फ्लावर सीक्वेंस लिए हैं और उन्हें भी मैं स्मॉल पर्ल के साथ अटैच करूँगी। इन फ्लावर्स में मैंने हल्का हल्का सा फासला रखा है। अब यहाँ पर मैंने एक दबके का पीस लिया है, उसे अटैच किया है। सुई थोड़े से फासले पे ऊपर निकाली है और उसके ऊपर मैंने फ्लावर सीक्वेंस अटैच किया है पर्ल के साथ। और अब की बार मैंने नक्शी का पीस लिया है और उसके साथ फ्लावर सीक्वेंस अटैच किया है। तो अब ऐसे ही मैं बारी बारी नक्शी और दबके के साथ यहाँ पर पूरे में फ्लावर सीक्वेंस अटैच करूँगी। अब इनके सेंटर में जगह खाली खाली सी लग रही है, तो यहाँ पर मैंने एक एक स्मॉल सीक्वेंस अटैच किया है। तो ये हमारा सर्कल अब कंप्लीट हो गया है। अब इसके बाद मैंने स्मॉल टीयर ड्रॉप शेप में पर्ल्स लिए हैं। इस सर्कल के साथ ही सुई निकालेंगे और उसमें एक मीडियम साइज सीक्वेंस के साथ टीयर ड्रॉप पर्ल अटैच करेंगे। उतना सा ही आगे और फासला छोड़ेंगे और फिर से सीक्वेंस के साथ टीयर ड्रॉप पर्ल लेंगे और सुई को पिछले सीक्वेंस में अटैच कर देंगे। ऐसे ही हमने यहाँ पर पूरी लाइन बनानी है जब तक कि वो पत्ती के किनारे पे ना पहुँच जाए। ऐसे ये लाइंस बनाते हुए हम पत्तियों में पार्टीशन क्रिएट करेंगे जिससे ये पत्तियाँ अलग-अलग नज़र आएंगी। इसीलिए हमने स्टार्ट में पत्तियों की इतनी गहराई नहीं रखी थी। अब इन पत्तियों में हमने काम करना है, तो उसके लिए मैं यहाँ पर दबके का पीस अटैच कर रही हूँ स्मॉल सीक्वेंस के साथ। इस तरह से हमने फासले फासले पे ये लगाते जाना है तब तक जब तक कि ये पूरी पत्ती फिल ना हो जाए। तो यूँ हमने ये पत्तियाँ फिल करनी है। अच्छा, यहाँ पर मैंने एक पत्ती नक्शी और सीक्वेंस से लगाई है, दूसरी दबके और सीक्वेंस के साथ, फिर से नक्शी और सीक्वेंस। तो इस तरह से हमने बारी बारी नक्शी और दबका लगाना है इन पत्तियों में सीक्वेंस के साथ। तो ये हमारा फ्लावर कंप्लीट हो गया है। बहुत ज़्यादा शाइन है इस फ्लावर में। और ऐसे ही मैंने नक्शी और दबका पत्तियों में रिपीट करते हुए पूरे में लगा दिया है। दो पत्तियां सेम जाएंगी। इसके बाद हम अपने नेक्स्ट फ्लावर पे आ जाते हैं। अच्छा, यहाँ पे फ्लावर्स में, बड़े फ्लावर्स में दो तरह के पैटर्न्स हैं एम्ब्रॉयडरी के, तो मैं अब आपके साथ दूसरा वाला शेयर करने लगी हूँ। तो इसके सेंटर में मैं एक सर्कल बना रही हूँ मीडियम साइज सीक्वेंस को अटैच करके पर्ल्स के साथ। इस सर्कल में चार लाइन्स लगेंगी सीक्वेंस की। उसके बाद मैंने ये पेटल सीक्वेंस लिया है और उसे मैं अटैच कर रही हूँ एक दबके के पीस के साथ। तो पेटल सीक्वेंस लगने के बाद ये ऐसे हमारे पास सनफ्लावर जैसा ये शेप आ जाएगा। ये बनाने के बाद मैंने इन पत्तियों की पार्टीशन भी कर ली है पर्ल्स और सीक्वेंस लगाकर। अब यहाँ पर भी हमने काम करना है पत्तियों में, तो उसके लिए मैं यहाँ पर बड़े सीक्वेंस अटैच कर रही हूँ। तीन सीक्वेंस अटैच करने हैं ऐसे। उसके बाद स्मॉल सीक्वेंस के साथ स्प्रे वर्क करना है इसके अंदर। पूरी पेटल हमने ऐसे भर लेनी है। दूसरी पेटल में काम करने के लिए मैंने यहाँ पे फ्लावर सीक्वेंस लिए हैं। तीन फ्लावर सीक्वेंस जोड़ने हैं साथ। और अब इन तीनों फ्लावर्स के साथ साथ एक पेटल सीक्वेंस लगेगा दबके के साथ। तो ये तीन छोटे छोटे फ्लावर्स बनाएंगे हम एक पेटल में, और यहाँ पर भी हम सीक्वेंस लगाएंगे, लेकिन यहाँ पर मैं इन सीक्वेंस का थोड़ा सा फासला ज़्यादा रख रही हूँ। ये देख लें, पहले वाली पेटल में ज़्यादा सीक्वेंस लगाए हुए हैं मैंने और दूसरे वाले में कम है। तो ये जो दो पेटल्स हैं हमारी, इन दोनों को बाकी पूरे फ्लावर में रिपीट करना है। तो ये भी हमारा पूरा फ्लावर कंप्लीट हो गया है। शाइनी शाइनी दोनों पेटल्स को रिपीट किया है और एंड पे ये दोनों पेटल्स सेम आई हैं। अब हम अपने छोटे फ्लावर्स पे आ जाते हैं। तो इस छोटे वाले फ्लावर में मैंने बड़े वाला सीक्वेंस अटैच कर लिए हैं तीन। उसके ऊपर दबके के पीस के साथ मैं पर्ल अटैच कर रही हूँ और उसकी साइड पे दबके के पीसेस लगा रही हूँ सीक्वेंस के साथ। और अब इनकी साइड पे मैं फ्लावर सीक्वेंस और मीडियम साइज सीक्वेंस अटैच करूँगी।
अब यहाँ पत्तियों के किनारे के पास यहाँ पर मैं एक फ्लावर सीक्वेंस अटैच कर रही हूँ और उसके ऊपर बिल्कुल नीचे की तरह ही एक दबके का पीस पर्ल के साथ और बाकी सीक्वेंस के साथ, और एंड पे इनमें सीक्वेंस लगाकर इसको भर देना है। जो ये अब हमारा लास्ट फ्लावर रह गया है, इसके अंदर हम तीन सीक्वेंस अटैच कर लेंगे पहले। उसके ऊपर मैं एक पूरी लाइन दूंगी मीडियम साइज सीक्वेंस की, जो कि अटैच करने हैं पर्ल्स के साथ। फिर मैं यहाँ पर पेटल सीक्वेंस अटैच करूँगी, एक हाफ सर्कल बनेगा यहाँ पर, और फिर उनके ऊपर साथ में हम फ्लावर सीक्वेंस भी अटैच करेंगे। इसके बाद इन पत्तियों की भी पार्टीशन कर लेनी है पर्ल्स और सीक्वेंस लगाकर। और वैसे ही जो हमने पहला बड़ा फ्लावर फिल किया था नक्शी और दबके के पीसेस लगाकर सीक्वेंस के साथ, इसको भी ऐसे फिल कर लेना है। तो ये पूरा दुपट्टा ऐसे हमने बना लिया है। ये कैसे कंप्लीट किया है ये बस हम जानते हैं और हमारे हाथ जानते हैं। मतलब इतनी सर्दी में इस तरह का हैंडवर्क करना बहुत ज़्यादा मुश्किल काम है और ये सोचे बगैर ही मैंने इतना भारी दुपट्टा स्टार्ट कर लिया और इसको कैसे रोते धोते कंप्लीट किया है मैंने। बहुत टाइम लगा इस पर, क्योंकि ये अब तक का मेरा बनाया हुआ सबसे हैवी दुपट्टा है। अच्छा जी, यहाँ पर मैं आपको कलर्स का बता दूँ, मैंने तीन कलर्स यूज़ किए थे फ्लावर्स में, रेड, पिंक और लाइट पर्पल। तो अगर मैंने नीचे रेड कलर का फ्लावर पेंट किया है तो ऊपर मैं पिंक और लाइट पर्पल कलर लगाऊंगी दोनों छोटे फ्लावर्स में। इसी तरह से ऊपर मैंने यहाँ पे पिंक कलर का फ्लावर पेंट किया है और पीछे जो रेड और पर्पल कलर रह गए थे वो मैंने छोटे फ्लावर्स में पेंट कर दिए। और दूसरा ये कि जो मैंने फ्लावर्स में काम किया है, अगर एक फ्लावर में मैंने नक्शी और दबका लगाया है तो दूसरे फ्लावर में मैं छोटे फ्लावर्स और सीक्वेंस लगाऊंगी और उसके ऊपर फिर से नक्शी और दबके वाला फ्लावर है और उसके साथ छोटे फ्लावर्स और सीक्वेंस वाला फ्लावर होगा। यानी जो ऑपोजिट साइड पे फ्लावर्स आएंगे उन दोनों में डिफरेंट काम होगा। और मैंने इसी के साथ ही ये मैचिंग पोटली बैग भी बनाई थी, इसका ट्यूटोरियल मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। और मैंने इंस्टाग्राम पे आपसे पूछा था कि आपको कौन सी साइड अच्छी लगी, तो ज़्यादातर लोगों ने ये वाली साइड पसंद की थी। तो इस शदीद सर्दी में हाथ जमाते हुए मैंने ये दुपट्टा बना ही लिया है। तो जितनी मैंने मेहनत की है इस दुपट्टे पे, I hope उसे इतना पसंद भी आए और, और I hope आप लोगों ने भी ट्यूटोरियल एंजॉय किया हो। Thank you for watching, bye.